आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है what is the total number of factors of the number, यानी कि ये हमारे पास नंबर है, इसका हमें टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बताना है। तो चलिए इसको करते हैं। तो नंबर ऑफ फैक्टर हमारा एक क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन है एन इक्वल्स टू है four to the power eleven into fourteen to the power five into eleven to the power two. तो सबसे पहले हम इसे प्राइम फैक्टर में तोड़ना पड़ेगा इसको। तो प्राइम फैक्टर में तोड़ते हैं तो ये प्राइम फैक्टर इसको टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी कि टू का स्क्वायर पावर इलेवन, ये हो जाएगा फोर्टीन। फोर्टीन को हम कैसे लिख सकते हैं, two into seven to the power five, यानी इसको लिख सकते हैं हम, इसको तो ऐसे ही रखते हैं eleven to the power two. So हमारा एक प्रॉपर्टी सब होता, प्रॉपर्टीज होता है कि a to the power m whole power अगर एन हो तो ये क्या होता है, a to the power m into n हो जाता है। उसी तरह ए इंटू बी का होल पावर एम हो तो ये आपस में सेपरेट हो जाता है, यानी कि हो जाता है ए ए का पावर एम इंटू बी का पावर एम। एंड और एक हमारा प्रॉपर्टी होता है a to the power m into a to the power n हो तो ये हमारा क्या हो जाता है, a to the power m plus n, power हमारा एड हो जाता है। ये प्रॉपर्टी को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इसमें यूज़ करेंगे तो एक नंबर के मुताबिक क्या हो जाएगा, two to the power eleven into two यानी कि ट्वेंटी टू हो गया। उसी तरह इसको सेपरेट कर देंगे सेकेंड नंबर प्रॉपर्टी से, तो ये two to the power five into seven to the power five और ये इसी रहेगा। इसके बाद हम यहाँ पे टू टू है तो ये हम थर्ड नंबर प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, तो ये two to the power twenty two plus five यानी कि ट्वेंटी सेवन हो जाएगा into seven to the power five into eleven square, ये हो गया। अब हम टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बताना है हमें, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बताना है। तो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स हमें जो एक्सपोनेंट होता है, एक्सपोनेंट में हम एड वन कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम therefore total number, total number of factors, of factors यानी कि क्या हो जाएगा twenty seven plus one into हो जाएगा फाइव प्लस वन इंटू हो जाएगा टू प्लस वन। ये हमने पावर में सब वन एड कर दिया है। अब इसके बाद हमें यहाँ से ट्वेंटी एट, इसके बाद यहाँ से सिक्स और इसके बाद यहाँ से थ्री। अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा, सिक्स इंटू थ्री हमारा एटीन हो जाता है। तो इसको हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा फाइव जीरो फोर। तो ये हो गया हमारा सोल्यूशन। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।